हेलो दोस्तों, नमस्ते, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे पहले फ्लोटेशन के बारे में, उसके बाद हम बात करेंगे ट्रांसमिशन ऑफ लाइट के बारे में, ठीक है। तो पहले फ्लोटेशन के बारे में बात करें तो ऑब्जेक्ट्स में फ्लोट और sink in water. Very simple, object जो होते हैं, जो चीजें होती है, या तो वो पानी में तैरेगा या तो वो पानी में डूब जाएगा, उसको हम क्या कहेंगे, फ्लोटेशन कहेंगे कि क्या वो तैर रहा है पानी में। Some of these materials that do not mix well with water floated to the surface of water, यानी कि कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं जो पानी में मिक्स नहीं होते, तो वो क्या होता है, वो पानी में फ्लोट हो रहा होता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल कोई ड्राई लीफ है, some dry leaf fall into the surface of a pond, एक पॉन्ड के सरफेस पे कोई सूखा पत्ता अगर गिर जाता है तो क्योंकि वो पानी अगर उसमें मिक्स नहीं हो रहा है और वो ड्राई है तो इसीलिए वो फ्लोट होता रहेगा उसके ऊपर। वैसे ही दूसरा एक एग्जाम्पल है stone thrown into the pond, ठीक है। अगर आप पॉन्ड में कोई पत्थर फेंक देते हो तो वो क्या होता है, डूब जाता है। Few drops of honey that let fall into a glass of water, अगर आप किसी ग्लास ऑफ वाटर में दो तीन ड्रॉप हनी डालते हो तो वो क्या होता है, डूब जाता है। तो वैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हो यहाँ पे कि कौन सी चीज तैर रही है और कौन सी चीज नहीं तैर रही है, यानी कि डूब जा रही है। अब बात करते हैं ट्रांसपेरेंसी के बारे में, ठीक है। ट्रांसपेरेंसी क्या होता है, different materials allow different amount of light to pass through them. अलग अलग मटेरियल जो होते हैं ना, वो लाइट को अलग अलग अमाउंट में पास करने के लिए अलाउ करती है। कुछ मटेरियल्स होते हैं जो कंप्लीटली पूरा लाइट अलाउ कर देता है, कुछ मटेरियल्स होते हैं जो पूरा लाइट अलाउ नहीं कर पाते, ठीक है, और कुछ मटेरियल्स ऐसे होते हैं जो बिल्कुल भी लाइट अलाउ नहीं करते हैं कि उनके थ्रू पास करे, ठीक है। तो इस बेसिस पे हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। इस प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल को हम क्या कहते हैं, ट्रांसपेरेंसी कहते हैं। तो ट्रांसपेरेंसी के बेसिस पे तीन चीजों में ग्रुप हो सकता है, पहला ट्रांसपेरेंट, दूसरा ट्रांसल्यूसेंट और तीसरा ओपेक। तो पहले बात करते हैं ट्रांसपेरेंट के बारे में। Materials that allow all light to pass through them, यानी कि जो मटेरियल्स सारी लाइट पास होने को देती है, अलाउ कर देती है उनके थ्रू, उनको हम क्या कहते हैं, ट्रांसपेरेंट मटेरियल्स कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल ग्लास, आपने देखा होगा ग्लास जो है उस पर आपको आर पार दिखता है। क्यों दिख रहा है? क्योंकि उससे पूरा लाइट पास हो पा रहा है। वाटर, पानी, एयर, हवा, कुछ प्लास्टिक और सेलोफेन पेपर। अब आपने एक चीज नोटिस किया होगा कि shopkeepers generally prefer to keep items like toffee, biscuits और other edible items etcetera in a transparent jar. मतलब कि जो शॉपकीपर, दुकानदार, कभी आप दुकान में जाते हो तो आपने नोटिस किया होगा कि टॉफीज के जो आपके जार्स रखे होते हैं वो ट्रांसपेरेंट होते हैं, यानी कि आप उनके आर पार देख सकते हो, तभी उनके अंदर आपको टॉफीज दिख जाती है। क्यों उन्होंने ऐसा क्यों किया? ताकि आप जाओ, पहले आपको टॉफी दिखे और आप उसको खरीद लो। तो वैसे ही क्या होता है, इनको हम क्या कहते हैं, ट्रांसपेरेंट मटेरियल्स। एक और अगर मैं आपको एग्जांपल दूं तो windows are usually made of glass. जो आपकी घर की खिड़कियां होती है वो यूजुअली ग्लास से बनी हुई होती है, ताकि अप्रोप्रिएट अमाउंट ऑफ लाइट जो है वो रूम के अंदर आ सके।
अब बात करते हैं ट्रांसल्यूसेंट मटेरियल की बात। क्या ट्रांसल्यूसेंट मटेरियल में हमें कुछ नहीं दिखाई देता? नहीं, ऐसा भी नहीं है। क्या ट्रांसल्यूसेंट मटेरियल में हमें सब कुछ दिखाई देता है? ऐसा भी नहीं है। तो मतलब क्या हो रहा है यहाँ पे? यहाँ पे लाइट पास हो तो रहा है बट थोड़ा सा लाइट पास हो रहा है, ठीक है। तो materials that allow some light to pass through them is called translucent materials. For example oiled paper, आप कोई पेपर में अगर थोड़ा सा ऑयलिंग कर दो तो वो ट्रांसल्यूसेंट बन जाता है, आपको दिखाई देता है आर पर, बट बहुत ही कम, ठीक है, हल्का सा। बटर पेपर हो गया या फिर कोई पुराना ग्लास का डोर हो गया या कलर्ड ग्लास, तो ये सारे क्या है, ये सारे आपके ट्रांसल्यूसेंट मटेरियल्स में आ जाते हैं। तीसरी चीज आ जाती है opaque materials, materials that do not allow light to pass through them. Very simple material, वो मटेरियल जो अपने आस अपने आर पार कोई भी लाइट पास होने को देती ही नहीं है, उनको हम क्या कहेंगे, ओपेक मटेरियल्स करेंगे। Now one can't see things in closed wooden box. एक वुडन बॉक्स, एक लकड़ी का बॉक्स है, ठीक है, डब्बा है, बंद है, आप उसके अंदर देख सकते हो कि उसके अंदर क्या है? नहीं देख सकते हो। क्यों? क्योंकि वो ओपेक है, उसके अंदर लाइट पास हो ही नहीं रही है, तो आपको दिखाई कैसे देगा, है ना। कार्टन भी है, उसके अंदर अगर सामान है, बंद है, हमें नहीं दिखेगा उसमें। मेटल का कोई कंटेनर है, उसके अंदर कुछ रखा हुआ है, आपको दिखेगा अंदर? नहीं दिखेगा जब तक आप उसको खोलते नहीं हो। तो ये क्या है, आपके ओपेक मटेरियल्स है। और ये ओपेक मटेरियल्स कौन कौन से होते हैं? वुड होता है, मेटल होता है, कार्डबोर्ड होता है, ये सारी चीजें क्या है, ये आपके ओपेक मटेरियल्स है। इस वीडियो में इतना ही था और इस चैप्टर में भी इतना ही था। आई होप आपको सारी चीज़ें समझ आई होंगी थोड़ी थोड़ी, ठीक है। नहीं समझ आई तो वीडियोस को फिर से देखिए, कुछ क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करिए, एंड मैं मिलता हूँ आपको अगले चैप्टर में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।